आज हम बनाएंगे जोधपुरी स्टायल में mirchi vada, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और बिल्कुल अलग तरीके से मैं बनाई हूँ और बिल्कुल आसान recipe है। तो इसके लिए आपको मेरी वीडियो पूरा देखना होगा कि मैं mirchi vada kaise बनाई हूँ। तो चलिए मैं बनाना स्टार्ट कर।
हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। आप सभी को Nitu ki Laziz Recipe में स्वागत है। दोस्तों आज हम बनाएंगे mirch vada. तो आप लोग देखिए कि मैं mirch vada kaise बनाती हूँ बिल्कुल नए तरीके से। तो चलिए मैं अपना लजीज recipe शुरू करती हूँ।
mirch vada बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे बेसन का घोल बना लेंगे। तो यहाँ पे मैं एक बॉल ले ली हूँ। बॉल में डेढ़ कप ये चने दाल का बेसन है, बिल्कुल बारीक है। तो यहाँ पे मैं डेढ़ कप चने दाल का बेसन ले ली हूँ। उसके बाद एक चम्मच मैं अजवाइन ले ली हूँ, इनको मैं क्रश करके डाल दूँगी, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। उसके बाद यहाँ पे मैं वन पिंच हींग डालूँगी, हींग से भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। उसके बाद हाफ टी स्पून यहाँ पे हल्दी पाउडर और यहाँ पे मैं थोड़ा सा लाल मिर्च डाल रही हूँ पाउडर, स्वाद अनुसार नमक। उसके बाद यहाँ पे मैं डाल रही हूँ गरम मसाला और ये है लहसुन अदरक का पेस्ट। अब कुछ भी नहीं डालना, अब सबको मैं मिला लेती हूँ सबसे पहले। उसके बाद मैं थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करूँगी। तो एक बार आप बिल्कुल नहीं डालिएगा, थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के है ना इसको मिलाना है और बैटर बिल्कुल परफेक्ट बनाना है बनाना। अब इतना भी पतला ना हो जाए कि मिर्च के ऊपर ठहरे ना, और इतना भी गाढ़ा ना हो कि मोटी-मोटी लेयर बन जाए, इसीलिए बैटर है ना बिल्कुल परफेक्ट बनाइएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बैटर बिल्कुल ना ज़्यादा पतला है और ना ज़्यादा गाढ़ा है, बिल्कुल परफेक्ट है, आप देख सकते हैं। और इनको इसी तरीके से मिलाते रहेंगे पाँच मिनट तक। अब मैं आपको दिखाती हूँ कैसा बैटर होना चाहिए। तो आप एक चम्मच ले लीजिए और इसके ऊपर देखिए एक लेयर बैठ गया है ना, बिल्कुल ऐसा ही बैटर आपको बनाना है, पतला बिल्कुल नहीं कीजिएगा। तो बैटर बिल्कुल रेडी है। अब इनको मैं रख देती हूँ पाँच मिनट के लिए, तब तक मैं बनाऊंगी आलू का स्टफिंग। तो यहाँ पे मैं आलू ले ली हूँ। तो ये आलू बॉयल है, मैं बॉयल करके आपको दिखा रही हूँ दोस्तों। और आलू थोड़ा ज़्यादा है तो मैं कुछ और बनाऊंगी। तो सोची ना कि जब बनाना ही आलू का चोखा तो इसी में है ना निपटा लेती हूँ, दोनों काम हो जाएगा। तो इसीलिए मैं आलू का पराठा बनाऊंगी, तो इसी से मैं थोड़ा सा ले लूँगी। अब यहाँ पे तेल गर्म हो गया था, एक चम्मच जीरा, हरी मिर्च और प्याज को मैं डाल देती हूँ। प्याज अच्छी तरीके से गोल्डन कलर होने तक भुजा जाए। उसके बाद यहाँ पे मैं डालूँगी लहसुन और अदरक का पेस्ट।
बहुत अच्छा टेस्ट आता है चोखा में। अब यहाँ पे मैं डालूँगी ड्राई मसाला, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा यहाँ पे मैं डालूँगी गरम मसाला। उसके बाद यहाँ पे मैं धनिया का पाउडर थोड़ा सा डाल रही हूँ और ये है सब्जी मसाला। अब सारे को मिला देना है और इनको है ना पाँच मिनट तक भूनना है मसाला को। तो ये पाँच मिनट हो गया था भूंजा गया। अब मैं आज सारा आलू को मैं डाल देती हूँ। अब इनको मैं अच्छी तरीके से मिला लेती हूँ स्टफिंग को और इनको है ना पाँच से छः मिनट तक है ना भूनना है। और अब भी देखिए यहाँ पे मैं स्वाद अनुसार नमक डाल रही हूँ। अभी आलू में है ना थोड़ा थोड़ा गांठ है तो इनको मैं मैश कर देती हूँ मैसर से। तो पहले आप इनको अच्छी तरीके से मिला लीजिए। तो यहाँ पे मैं मैसर से इनको मैं मैश कर देती हूँ ताकि थोड़ा थोड़ा जो आलू है ना वो मैश हो जाएगा अच्छी तरीके से। आप यहाँ पे देख सकते हैं आलू जो गुठलियाँ बना था ना वो सारा मैश हो गया है। और इनको है ना पाँच से छः मिनट तक भूनना है। तो चार मिनट हो गया है, बस एक मिनट और बाकी है। अब यहाँ पे मैं डाल देती हूँ दोस्तों धनिया का पत्ता, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो ये आलू का स्टफिंग बनकर बिल्कुल रेडी हो गया। गैस को मैं ऑफ़ कर दी हूँ। अब यहाँ पे मैं ले ली हूँ मिर्च। तो ये आप मोटी वाली मिर्च है, पतली वाली भी आती है। आ, ये मिर्च का अचार भी बनता है। अभी आ, सब लोग अचार भी बनाते हैं। मैं अचार बनाई हूँ, आप लोग देख सकते हैं मेरे चैनल पे जाके। तो इनको मैं धो ली हूँ, धो के कॉटन से है ना इनको मैं पोंछ ली हूँ। इसमें पानी बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। अब मैं चाकू से है ना बीच में इनको चीरा लगा देती हूँ मैं। और इनके अंदर जो बीज रहता है ना, बीज रेशा, सारे को निकाल लेना है। तो बीज को मैं निकाल देती हूँ। अगर आप बीज को छोड़ देंगे ना तो बहुत ज़्यादा तीखा हो जाएगा, आप खा नहीं पाएंगे, इसीलिए। और इसके अंदर मैं आलू का स्टफिंग भरूंगी ना, तो अगर आप नहीं निकालेंगे ना बीज तो फिर कैसे भरेंगे, और तीखा भी बहुत लगेगा, खा नहीं पाएंगे। तो मैं ऐसे ही सारे मिर्च का है ना निकाल लेती हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैं सारे मिर्च के अंदर जो बीज था ना सारा मैं निकाल ली हूँ। अब थोड़ा थोड़ा है ना सब मिर्च के अंदर है ना नमक लगा दे, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। जब आप खाएंगे ना बड़ा मिर्च वड़ा, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो इसीलिए है ना सारे मिर्च के अंदर है ना मैं थोड़ा थोड़ा नमक लगा देती हूँ, बस थोड़ा थोड़ा ही लगाना है, ठीक है। तो देखिए मैं सारा मिर्च के अंदर नमक लगा दी हूँ। अब मैं डाल भरूँगी स्टफिंग आलू का। तो इस तरीके से है ना आप स्टफिंग को भर दीजिए।
बिल्कुल मैं अलग तरीके से बना रही हूँ दोस्तों। ऐसे तो सब बनाते हैं, मिर्च के अंदर है ना आलू का स्टफिंग भर के और फिर बेसन में है ना कोट करके छान देते हैं, लेकिन आज मैं बिल्कुल अलग तरीके से बना रही हूँ। मैं अंदर में तो आलू का स्टफिंग भरी हूँ, अब इसके ऊपर भी मैं आलू का कोट चढ़ाऊँगी। देखिए इस तरीके से है ना आपको करना है और आप पेशेंस के साथ बनाइएगा। अभी जैसे आप मिर्च के ऊपर आलू डालेंगे ना तो ये मतलब नहीं डालाता है, निकलने लगता है। तो आप पेशेंस के साथ बनाएंगे ना तो ये बिल्कुल बनेगा। तो देखिए ये आलू आ, मिर्च के ऊपर आलू का कोट चढ़ रहा है ना, देखिए इस तरीके से है ना आप आ, करेंगे ना तो ये बिल्कुल नहीं हटेगा, बिल्कुल ये सट जाएगा। देखिए इस तरीके से सट रहा है ना, अब बिल्कुल नहीं निकल रहा है। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ना और कितना आसानी से सट गया है ये आलू मिर्च के ऊपर आलू। तो इसी तरीके से ना आपको सारे बना लेना है। तो मैं आपको एक और बनाकर दिखाऊंगी। तो आप जब इस तरीके से बनाएंगे ना मिर्च वड़ा, इतना बढ़िया लगेगा ना खाने में, इतना बढ़िया लगेगा। एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा दोस्तों। तो इसी तरीके से मिर्च के अंदर है ना आलू का स्टफिंग भर के और फिर आलू का स्टफिंग मिर्च के ऊपर है ना इस तरीके से कर देना है। एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आप ऐसे नहीं बनाए ना तो एक बार आप ज़रूर बनाकर खाइएगा दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। तो मैं दो बनाकर आपको दिखाई हूँ, तो इसी तरीके से है ना सारा बना लेना है और बिल्कुल नहीं घबराइएगा। ये बिल्कुल मिर्च के ऊपर है ना आलू अच्छी तरीके से है ना ये सट जाएगी। देखिए कितना बढ़िया। और इनको मैं बना के 10 मिनट के लिए छोड़ दी थी, तो ये आलू में थोड़ा बहुत नमी होगा ना तो ये ड्राई हो जाता है। देखिए बिल्कुल ये ड्राई हो गया है। अब इनको हम इनके ऊपर बेसन का कोट चढ़ाएंगे ना तो ये आसानी से है ना चढ़ जाएगा और आसानी से ये तेल में फ्राई भी हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों बेसन का जो घोल है वो भी बिल्कुल फ्लफी हो गया है। अब यहाँ पे मैं पहले से तेल गर्म होने के लिए रख दी थी, थोड़ा सा मैं तेल बेसन में डाल दी हूँ। इससे क्या होता है ना आपका जो मिर्च वड़ा है ना वो फूलेगा, इसीलिए आप थोड़ा सा यहाँ पे तेल डाल दीजिए। सुस गर्म, ज़्यादा गर्म नहीं डालिएगा, बस थोड़ा सा गर्म डालना है आपको तेल, तो इससे आपका बड़ा बहुत ज़्यादा फूलेगा। और यहाँ पे बिल्कुल मैं सोडा वोडा कुछ भी नहीं डाली हूँ, बस थोड़ा सा तेल डाली हूँ। अब यहाँ पे एक मिर्च ले लीजिए और बेसन में मिर्च को डाल के अच्छी तरीके से मिर्च के ऊपर कोट कर लीजिए बेसन को और तेल में डालते जाइए। अभी गैस का फ्लेम है ना बिल्कुल हाई रखिएगा जब आप मिर्च वड़ा डालिएगा तो इसमें। और इस तरीके से है ना तेल मिर्च के ऊपर डालिएगा तो इससे क्या होगा ना आप फूलेगा।
तो ये हो गया था, इनको मैं पलट दी हूँ। अब गैस का फ्लेम मीडियम कर दीजिएगा। तो इनको तलने में करीब पाँच से छः मिनट लगाए दोस्तों। तो ये हो गया है, इनको मैं अब निकाल देती हूँ। देखिए कितना बढ़िया ये फूला है ना, और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में, कितना बढ़िया लग रहा है, आप देख सकते हैं mirch vada. अब इसी तरीके से है ना दूसरा भी मैं तल लेती हूँ। बेसन का घोल बिल्कुल परफेक्ट होना चाहिए ताकि मिर्च के ऊपर है ना एक अच्छा सा कोट हो जाए। तो इसी तरीके से मैं इनको भी तल लेती हूँ। देखिए कितना फुला है ना। तो आप जब भी बेसन का घोल बनाएंगे ना तो 10 मिनट के लिए या 5 मिनट के लिए आप रेस्ट में रख के उसके बाद है ना आप सोडा कुछ भी नहीं डालिएगा, थोड़ा सा आप है ना रिफाइन तेल डाल दीजिएगा, थोड़ा सा गर्म। और आपको कैसे पता करना है कि अंदर मिर्च है ना आँख कुक हुआ या नहीं, तो मिर्च का जो डंठल है ना वो लाल हो जाएगा ना तो समझ जाइएगा अंदर मिर्च भी है ना कुक हो गया है। अब ये भी हो गया, इनको भी मैं निकाल देती हूँ। तो मैं सब mirch vada मैं तल ली हूँ। तो ये देखिए mirch vada बनकर बिल्कुल रेडी हो गया है दोस्तों। अब मैं एक प्लेट में सर्व कर लेती हूँ। तो यहाँ पे mirch vada बनकर बिल्कुल रेडी हो गया है, आप देख सकते हैं कितना बढ़िया लग रहा है और देखने से भी अच्छा है ना, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है दोस्तों। एक बार आप ज़रूर मेरे तरीके से बनाइएगा जैसे मैं बनाई हूँ। मिर्च के ऊपर आलू का जो स्टफिंग मैं डाली हूँ ना, वैसे आप ज़रूर बनाइएगा। और एक मैं आपको काट कर दिखाती हूँ अंदर का। तो देखिए यहाँ पे कितना बढ़िया लग रहा है, मिर्च के अंदर भी आलू का स्टफिंग है और मिर्च के ऊपर भी, उसके बाद है ना बेसन का लेयर है। तो यहाँ पे मैं ले ली हूँ ये धनिया का चटनी है और टमाटो सॉस है। तो देखिए इस तरीके से आप अपने फैमिली के साथ एंजॉय कर सकते हैं। ये शाम में या सुबह में स्नैक्स शाम में आप बना के या मॉर्निंग में बना के आप खा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो कैसी लगी आपको mirch vada की recipe? अगर अच्छी लगी तो एक बार आप मेरे तरीके से ज़रूर बनाकर खाइएगा दोस्तों, सच में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। अब सर्दी का मौसम आ गया ना तो ये मिर्च है ना आसानी से मार्केट में मिलने लगा है। तो आप मार्केट से मिर्च लेके आइए और मेरे तरीके से ना mirch vada बनाकर ज़रूर खाइएगा। अगर अच्छी लगी वीडियो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरे तरीके से है ना mirch vada बनाकर ज़रूर खाइएगा दोस्तों। I hope कि आप सबको ये recipe बहुत पसंद आई होगी। तो मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।